काफी लंबे समय से भारत चीन सीमा का विबाद चल रहा है खबरें आई कि उन्होंने हमारी जमीन पर कब्जा कर लिया है कई दोर की वारता चली और उसके बाद एक ऐसी घटना सामने आई कि जिससे पुरा देश आज आक्रोसित है देश के लोगों के मन में गुस्सा है कई तरह के सवाल उनके मन में उठ रहे हैं लेकिन भारत की सरकार का जो रवया रहा केंदर की सरकार का जो रवया रहा वो अत्यन्त दुर्भाग्यपूर्ण है पहले कहा गया हमारे तीन जवान शहीद हुए है फिर बताया गया हमारे बीस जवान सहीद हुए है फिर बताया गया हमारा कोई भी जवान चीन की सेना के कबजे में नहीं है चीन के कबजे में नहीं है और कल ये जानकारी मिली और वो भी मीडिया के माध्यम से जानकारी मिली कि दस हमारे जवानों को चीन से छुड़ाया गया है मेरा सवाल ये है कि ऐसे गंभीर मसले पर सीमा विवाद के ऐसे महत्पूर्ण विसापर केंद्र की भाजपा सरकार देश से जूट क्यूं बोल रही है ये देश की जनता के साथ एक विस्वास खात है जो केंद्र की सरकार कर रही है सही जानकारी ना देना जवानों के बारे में उनकी शहादत के बारे में आकड़े छिपाना देश को गुमराह करना सीमा विवाद जैसे मसले पर सही जानकारी देश को नहीं देना ये देश की जनता के साथ एक बहुत बड़ा विस्वास खात है मैं पूछना चाहता हूँ केंद्र सरकार से आखिर किस कारण से हमारे जवानों को बंधग बनाये जाने की खबर आपने चुपाई आखिर किस कारण से जवानों की शहादत पहले तीन बताई फिर बीस बताई आप देश को सच बताईए पूरा देश इस वक्त आक्रोसित है गुस्से में है और वो सच जानना चाहता है इस वक्त हमारे वीर सपूतों ने अपना सर्वोच्य बलिदान दिया है मुझ जवानों के साथ खड़े हैं सेना के साथ खड़े है हम कोई राजनी तीस विसे पर नहीं करना चाहते लेकिन पूरा देश इस वक्त चाहता है कि हमारे जवानों का बलिदान बेकार नहीं जाना चाहिए हमारे जवानों की कुरवानी बेकार नहीं जानी चाहिए और भारत की सरकार बदला ले हमारे जवानों की शहादत का पूरा देश चाहता है भारत की सरकार चीन से बदला ले भारत की सरकार देश के प्रधानमंत्री मुहतोर जवाब देंचीन को हमारी पार्टी और हम लोग इस मसले पर सरकार के साथ खड़े हैं पूरा देश सही जानकारी चाहता है सही जानकारी दीजिए देश के सामने एक अप्रैल के पहले की इस्थिती सीवा पर बहाल होनी चाहिए कभी खबरे आती है 60 स्कॉायर किलो मीटर चीन ने हमारी जमीन को कब्जा कर लिया कभी कुछ खबरे आती है भारत माता की रक्षा के लिए हमारे वीर सपूतों ने जो कुर्बानी दी है वो ये मांग करती है देश की सरकार से कि भारत की जो जमीन आज चीन के कब्जे में है वो जमीन चीन से वापस ली जाए और एक अप्रेल के पहले की इस्थितिया बहाल की जाए जो हमारा छेत्र था जो भारत माता की धर्ती थी उसको आजात कराया जाए इस पे किसी भी प्रकार का कोई समझाता देश बरदास्त नहीं करेगा वार के चुने हुए मुख्यमंत्री को नहीं बुलाना मैं समझता हूँ ये अपने आप में सरकार की सोच को उजागर करता है और वो किस प्रकार से किस दिसा में सोचते हैं ये पूरा देश देख रहा है ये आप खुद चेक कर लीजे ना मैं तो आपको बता रहा हूँ और आपके चैनलों ने ही चलाया है ऐसी तमाम पार्टियां जिसके पास पांच सांसत नहीं है उनको भी बुलाया गया है और मैं ऐसा मानता हूँ कि उनको बुला के कुछ गलत नहीं किया गया है सबको बुलाना चाहिए मैं तो सिर्फ एक सवाल कर रहा हूँ कि तीन बार के चुने हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल क्या देश के महत्वूर्ण नेताओं में शामिल नहीं है या उनकी राय लेना भाजपा की केंदर की सरकार और प्रधान मंत्री जी को जरूरी नहीं लगता है मैं तो सिर्फ इतनी बात पूछ रहा हूँ और ऐसे समय में भी आप ये सब क्यों कर रहे हैं ऐसे समय में सबको साथ लेकर पर चलने की जरूरत है आप सिर्फ नारा देते हैं सबका साथ सबका विकास सबका साथ लेना नहीं चाहते